आरएएस मुख्य परीक्षा की तिथि आगे बढ़ा दी गई है दोस्तों। आरएएस 2023 मुख्य परीक्षा आगे बढ़ा दी गई है। अब ये जुलाई अगस्त में संभव हो सकेगी। फिलहाल अभी तक तारीखों को पर नहीं हुआ है निर्णय। 27 और 28 जनवरी को प्रस्तावित थी परीक्षा। राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा 27 व 28 जनवरी को ली जाने वाली आरएएस मुख्य परीक्षा 2023 के आगे खिसकने के आसार हैं। यदि परीक्षा आगे खिसक गई तो यह परीक्षा जुलाई अगस्त में संभव हो सकेगी। हालाँकि फाइनली तिथि आयोग के द्वारा जारी करनी है, अभी इसको लेकर निर्णय नहीं लिया गया है। परीक्षा के आगे बढ़ने पर अभ्यर्थियों को परीक्षा की तैयारी के लिए पर्याप्त समय मिल सकता है। अभी तक मुख्य परीक्षा को आगे बढ़ाने का कोई फैसला किसी भी स्तर पर नहीं लिया गया है, लेकिन सरकार के मंत्रियों के बयान से तो यही संकेत मिल रहे हैं कि तिथि आगे बढ़ जाएगी। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बारहवीं की परीक्षा उनतीस फरवरी से शुरू होंगी। बारहवीं का आखिरी पेपर चार अप्रैल को होगा। इस अवधि में आरपीएससी की परीक्षा केंद्र मिलना मुश्किल है। आरपीएससी को परीक्षा केंद्र मिलना मुश्किल है। सीबीएसई की परीक्षाएँ पंद्रह फरवरी से शुरू हो हो रही हैं। इन परीक्षाओं का समापन दो अप्रैल तक होगा। आरपीएससी की परीक्षाएँ दो जुलाई तक। इधर आरपीएससी की 25 फरवरी से 14 जुलाई तक विभिन्न भर्तियों के पेपर पहले ही तय कर दिए गए हैं। ऐसे में इस बीच आरएएस की मुख्य परीक्षा के लिए केंद्र मिलना मुश्किल है, इसलिए इसकी तिथि बढ़ना तय है। विश्लेषण करने पर सामने आ रहा है कि मार्च में परीक्षा होना संभव नहीं लग रहा। कारण मार्च और अप्रैल में सीबीएसई की परीक्षाएँ चल रही हैं। सीबीएसई की परीक्षाएँ हो, होंगी। इस इधर मार्च से लेकर मध्य जुलाई तक आयोग ने अपनी अन्य परीक्षाएँ भी तय कर रखी हैं। जाहिर है कि आयोग पहले से तय परीक्षाओं को समय पर कराएगा। बीच में इस परीक्षा के लिए सेंटर मिलना मुश्किल है। तो देख सकते हैं दोस्तों, प्रमुख परीक्षाएँ जो 25 फरवरी से 14 जुलाई 14 जुलाई तक आयोजित की जाएँगी। ये वो परीक्षाएँ हैं जो आरपीएससी के द्वारा मार्च से फरवरी से लेकर के जुलाई तक प्रस्तावित है। इसलिए 14 जुलाई से पहले कोई भी परीक्षा आरएएस की मुख्य परीक्षा संभव नहीं होगी। 14 जुलाई के बाद ही आरएएस की मुख्य परीक्षा संभव हो सकेगी यदि आगे तिथि बढ़ती है तो।